नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल। आज का विषय महत्वपूर्ण है। आज हम बात करेंगे हम अपने गुरु पर्वत और सूर्य पर्वत। ये दो पर्वत पर्वत महत्वपूर्ण क्यों है लाइफ में? यदि ये दो पर्वत किसी जातक के अच्छे अवस्था में हो या इस पर शुभ चिन्ह हो तो ऐसे जातक का नाम बहुत अधिक फैलता है, मान सम्मान बहुत मिलती है, यश और कीर्ति बहुत अधिक फैलता है। तो आइए मैं शुरुआत करता हूँ गुरु पर्वत से। तो गुरु पर्वत कहाँ होती है? हमारी जो अंगूठे के बाद वाली तर्जनी उंगली होती है, इसके नीचे का क्षेत्र हमारा गुरु का क्षेत्र होता है। इस हथेली में देख रहे हैं कि गुरु पर्वत बहुत अच्छी अवस्था में नहीं है, ये सामान्य अवस्था में है। सामान्य अवस्था में कहने का अर्थ है कि यदि ये भाग आपके हथेली में थोड़ा सा उभार लिए हुए हो, फुला हुआ हुआ, पर्वत का अर्थ होता है कि थोड़ा सा ऊंचा स्थान, इस प्रकार का प्रतीत हो तो आप ये मान के चल सकते हैं कि आपका गुरु पर्वत शुभ अवस्था में है। यदि ये स्थान बिल्कुल सपाट हो तो इसका मतलब गुरु पर्वत दबा दबे अवस्था में है, ये गड्ढा पड़ता हो तो ये कमजोर अवस्था में माना जाएगा। तो यहाँ हथेली में ये ये स्थान सामान्य अवस्था में है, गुरु पर्वत सामान्य स्थिति में है। यहाँ एक महत्वपूर्ण चीज़ें दिख रही है कि देख लीजिए उम्र के इस पड़ाव से यहाँ से इस देखिए आप इनकी है लाइफ लाइन, और यहाँ से देख लीजिए एक रेखा यहाँ इस प्रकार से गुरु की ओर बिल्कुल स्पष्ट रूप से बढ़ रही है। ये ये रेखा क्या कहती है? ये रेखा बतलाती है कि उम्र के इस पड़ाव में यदि उम्र की हम गणना करते हैं तो ये लगभग लगभग आती है 22-24 साल के आसपास में लगभग पड़ती होगी, ये कैलकुलेशन आसपास पड़ती होगी। तो इस उम्र से इनके इंडिपेंडेंसी को दिखलाती है, स्वतंत्रता को दिखलाती है। किस क्षेत्र में? ये क्षेत्र आर्थिक हो सकता है, सामाजिक हो सकता है, माने अपने आप में इंडिपेंडेंट हो गए, हो सकता है कि ये किसी कार्य में लग गए हों, किसी वर्क में ऐसा कोई कार्य कर रहे हों जिससे इनके अपने आप में मतलब कहते हैं कि लोग अपने पाँव पे खड़े हैं, इस प्रकार की चीज़ें यहाँ स्पष्ट दिख रही है। साथ में ये रेखा इस प्रकार से गुरु पे पहुँचना, ये कह, इन्हें कहते हैं हम प्रगति की रेखा। इसे उन्नति की रेखा भी कही गई है, इसे सफलता की भी रेखा कही गई है। अब है कि ये रेखा गुरु पर पहुँच रही है, तो गुरु पर पहुँचने वाली ऐसी रेखा जातक की उच्च महत्वाकांक्षा को दिखलाती है, अर्थात जीवन में बहुत कुछ करने की इच्छा, बहुत कुछ प्राप्ति की इच्छा, और इसमें ये सफल भी होते हुए देखे जाते हैं। देखिए बिल्कुल स्पष्ट ये महत्वाकांक्षा रेखा भी कहते हैं लोग इसे, कि ऐसे जातक की महत्वाकांक्षा काफ़ी उच्च और बड़ी होती है। अब कितनी प्राप्ति होगी ये तो अन्य रेखाओं पर भी निर्भर करता है, लेकिन ये उच्चता को और दिखलाता है। गुरु हमारे आध्यात्मिक चीज़ों को दिखलाता है, तो आध्यात्म की ओर अभिरुचि भी ये एक अपने आप में दिख रही है। और ये रेखा साफ सुथरी और स्पष्ट भी, हालांकि कुछ रेखाएं इसे काट भी रही है। तो ये काटने का अर्थ क्या होता है? कुछ रेखाएं इस प्रकार से काट भी रही, तो काटने का एक अर्थ निकल के आता है कि आपकी महत्वाकांक्षा उच्च है, अभिलाषाएं उच्च है, और ऐसे लोग सफल भी होते हैं, लेकिन सफलता में आपके साथ समस्याएँ भी उत्पन्न होती है, अर्थात संघर्ष के बाद ही आपको सफलता मिलेगी। प्रारंभिक संघर्ष अधिक हो जाएगा क्योंकि यहाँ से कई रेखाएँ इसे डिस्टर्ब कर रही है, तो ये अपने आप में आपके सफलता के बाधा उत्पन्न करेगी, इस प्रकार की चीज़ों को दिखलाता है। आइए थोड़ी सी मैं इसे उम्र की गणना करने का प्रयास करते हैं। तो ये उम्र की गणना के अनुसार क्या निकल के आ रहा है, ये लगभग लगभग यहाँ से यहाँ तक जब भी गणना करें तो ये सौ वर्ष मान सकते हैं। तो ये यदि गणना करें तो इसे आप ये पचास, ये पच्चीस, ये पच्चीस, तो पच्चीस से पूर्व या पच्चीस के आसपास से ये रेखाएँ लगभग निकल रही है। दो चार साल आगे पीछे हो सकते हैं, चूँकि हथेली की बनावट और पिक्चर के अनुसार ये थोड़ी सी बदलते हैं। तो ये सेल्फ डिपेंडेंसी, इंडिपेंडेंस बढ़िया वर्क को दिखला रहा है। और साथ में एक चीज़ है कि सूर्य की बात किया तो सूर्य पे एक रेखा बिल्कुल साफ सुथरी और स्पष्ट है। तो एक चीज़ें तो हैं, इतना स्पष्ट हो रहा है कि ऐसे ज़्यादा गवर्नमेंट सेक्टर से यदि जुड़े हैं तो इन्हें अच्छे लाभ की स्थिति प्राप्त हो सकती है, अच्छे पद की प्राप्ति हो सकती है। क्योंकि सूर्य रेखा जब बिल्कुल साफ सुथरी स्पष्ट होती थी, ये आपको सबसे पहला काम करता है कि समाज में आपके नाम, आपके नाम, यश, मान, कीर्ति को ये फैलाता है और राज्य द्वारा लाभ को दिखलाता है, अर्थात सरकार द्वारा लाभ। यदि गवर्नमेंट सेक्टर में है तो सरकार द्वारा लाभ आपको ऑटोमेटिक होगा। यदि गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं भी हैं तो कुछ न कुछ यदि सरकार के साथ मिलकर कोई कार्य करते हैं तो आपकी अच्छी उन्नति प्रगति होने वाले हैं। हालाँकि ऐसे जातक व्यवसाय में भी विशेष सफल देखे जाते हैं, चूँकि इनकी हथेली में एक व्यवसाय की एक मजबूत रेखा भी दिख रही है, व्यवसाय में अच्छी बड़ी सफलता मिलती है। लेकिन सूर्य रेखा तो है लेकिन रेखा छोटी है, अर्थात इन्हें जो नाम और यश मान सम्मान मिलेगा उसमें थोड़ा सा विलंब होगा, इस प्रकार की ये चीज़ें दिखला रही है। हालाँकि ये गवर्नमेंट सेक्टर से लाभ को स्पष्ट रूप से दिख रहा है, यदि ये प्रयास करेंगे तो हो सकता है कि गवर्नमेंट सेक्टर में जुड़कर ये कार्य करते हो या सरकारी सेवा में भी अच्छे पद पर हो सकते हैं। तो बात कर रहे थे हम गुरु पर्वत की। गुरु पर्वत को थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ तो कुछ चीज़ें यहाँ स्पष्ट होगी। ये देख लीजिए, गुरु पर्वत को जब हम देख रहे हैं तो यहाँ पर एक नहीं कई रेखाएँ हैं जो इस एम्बिशन को, इनकी सफलता को डिस्टर्ब करने का ये प्रयास कर रही है। कोई बात नहीं, डिस्टर्ब कर रही है, लेकिन ये अंततः ये सफल होंगे, ये तो तय, चूँकि रेखाएँ मजबूत है, गहरी है और लंबी है। इन्हें प्रयास करता रहना रहना चाहिए। शुरुआती संघर्ष अवश्य होगा, लेकिन इन्हें अच्छी सफलता मिलते हुए दिखती है। आइए सूर्य पर देते हैं। सूर्य महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है, यदि गौर सूर्य महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपको सूर्य क्या देता है, समाज में मान देता है, आपका नाम देता है, आपके ब्रांड बनते हैं। सूर्य अच्छी अवस्था में होने से क्या होता है कि समाज में आपके नाम, मान, यश समान सूर्य के समान चमकते हैं और आपका ब्रांड आपके नाम का सिक्का बनता है, इस प्रकार की चीज़ें देता है। तो सूर्य पर्वत यहाँ अच्छे अवस्था में दिख रहा है, थोड़ी सी दबे हुए अवस्था में यहाँ दिख रहा है, लेकिन सूर्य पर्वत इसे सामान्य से अच्छा अवस्था मानकर देखा। गुरु पर्वत थोड़ा यहाँ देखिए ढलान है, अर्थात ये वीक भी हो सकता है। तो गुरु पर्वत के लिए एक उपाय ये कर सकते हैं, यदि संभव हो तो एक पुखराज या तोपाज आठ से नौ रत्ती का यदि इसमें धारण कर लें गुरुवार को तो इनको विशेष यहाँ लाभ होते हुए दिखेगा। या चाहे तो आप हल्दी की गांठ या केले की जड़ को भी धारण कर सकते हैं। ये तत्कालिक के लिए क्या आपको इसमें प्रॉफिट, इसका मतलब पॉजिटिव चीज़ें दिख रही है या नहीं दिख रही है, इस प्रकार की चीज़ें भी ये करके आप ट्राई कर सकते हैं। आइए सूर्य को देखते हैं तो सूर्य रेखा तो स्पष्ट है, मतलब रेखा थोड़ी छोटी है, मतलब लाभ तो मिलेंगे आपको अवश्य, लेकिन थोड़ा विलंब हो सकता है। तो कुल मिला के ये दो स्थिति इनकी अच्छी है, व्यापार का क्षेत्र अच्छा बन रहा है, भाग्य रेखा बहुत अच्छी अवस्था में है, जीवन में काफ़ी सफलता मिलेगी। आइए आयु रेखा पे कुछ चीज़ें दिख रही है कि आयु रेखा यहाँ से यहाँ तक, ये देख लीजिए, आयु रेखा थोड़ी सी जंजीरदार लहरदार, अर्थात ये स्वास्थ्य संबंधी शुरुआती जीवन में, मतलब अर्थात ये नौ दस साल बारह साल के आयु तक में स्वास्थ्य संबंधी कुछ समस्याएं को भी ये दिखलाता है। साथ में ये थोड़ा सा मैं इसे आउट कर लूँ, ये चीज़ें अभी स्पष्ट हो जाएगी। लाइफ लाइन के देख रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक इस प्रकार से यहाँ तक गहरी है, उसके बाद थोड़ी फीकी हो गई है। तो फीका होने का एक अर्थ होता है कि जीवन शक्ति में कमी, जीवन शक्ति में हरासमेंट। हालांकि रेखाएं बिल्कुल साफ सुथरी और स्पष्ट है, जिसका अर्थ ये निकल के आ रहा है कि आयु तो इनकी लंबी होनी है। लंबी का अर्थ 85 प्लस पचासी वर्ष से अधिक माना जाना चाहिए समुद्रिक शास्त्र के अनुसार। अब आइए कि रेखाएँ जो थोड़ी सी यहाँ तक तो डीप अवस्था है, मतलब यहाँ तक जीवन शक्ति मजबूत अवस्था में दिख तो रही है, लेकिन उसके बाद जीवन शक्ति में थोड़ी सी कमजोरी इतनी वर्ष तक दिख रही है, लगभग पाँच। हो सकता है कि इस, इस संबंध थोड़ा स्वास्थ्य संबंधी कमजोरी हो, लेकिन घबराने की आवश्यकता नहीं है। रेखाएं साफ सुथरी है, कालांतर में ये रेखाएं धीरे धीरे स्पष्ट भी हो जाएगी। रेखाएं स्पष्ट है, अपने स्वास्थ्य पे थोड़ा सा उम्र के उस पड़ाव में आपको ध्यान देना होगा। तो इस हथेली में बहुत कुछ है, नेक्स्ट चर्चा हम अगले अंक में करेंगे। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।